स्वागत है आप सभी का पावर ब्रेकफास्ट में। आइए देख लेते हैं कि हफ्ते के पहले कारोबारी दिन अंतर्राष्ट्रीय बाजारों से हमारे markets के लिए कैसे संकेत हैं। तो गिफ्ट निफ्टी पर नजर डालें, थोड़ी ढीली शुरुआत तो यहाँ से होती दिख रही है। चालीस बयालीस अंकों की कमजोरी है। डाउ फ्यूचर्स तैंतीस अंक कमजोर है इस समय। नैस्डैक फ्यूचर्स में फ्लैट टू नेगेटिव ट्रेड होता दिख रहा है। एशियन स्पेस पे नजर डालें तो यहाँ पर मिला जुला सा ही ट्रेड है। जापानीज market तो बंद है, लेकिन बाकी जितने market खुल रहे हैं यहाँ पर थोड़ा सा मिक्स बैग परफॉर्मेंस ही देखने को मिल रहा है, लेकिन अधिकतर स्टॉक्स हैं वो हरे निशान में फिलहाल कारोबार कर रहे हैं। कमोडिटी market में बहुत उठापटक रही है। कच्चा तेल अपने आप को अस्सी डॉलर के पास संभाल रहा है और सोने चांदी में भी दायरे बंद, सपाट सुस्त कारोबार हम बनता हुआ देख रहे हैं। तो क्या कुछ हुआ है अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में और ये हफ्ता किस लिहाज से है महत्वपूर्ण, सारे ट्रिगर्स समझाने के लिए मेरे सहयोगी दीपांशु इस वक्त मेरे साथ स्टूडियो में जुड़ चुके हैं। दीप, मॉर्निंग। बहुत हमने देखा वोलेटिलिटी हावी रही है, लेकिन कैसी रही शुक्रवार की <clears throat> क्लोजिंग और ये हफ्ता किस लिहाज से महत्वपूर्ण है?
अच्छा एक्शन आ रहा है, कोई ऐसी परेशानी वाली बात नहीं है। जो पिछले मंडे को हमने देखा था बड़ा असर पड़ा हुआ था बाजार में, अब वो डर थम गया है। पिछले कुछ दिनों से रिकवरी के मूड में बाजार दिख रहे हैं। आज सुबह भी अगर आप देखें ग्लोबल market से अच्छे संकेत आ रहे हैं। जापान जो इस वॉलेटिलिटी का बड़ा रीज़न रहा है वो आज बंद है, तो वहाँ से कुछ आपके लिए संकेत नहीं आते हुए देखेंगे। फ्राइडे को <clears throat> हल्की बढ़त देखी आपने अमेरिकी बाजारों में, बट अच्छा ही एक्शन हुआ। डाउ करीब 400 अंकों की रेंज में इसने ट्रेड किया है, उसमें आप देखें तो 50 अंक ऊपर बंद हुआ है। नैस्डैक और S&P में आपने आधे परसेंट की बढ़त देखी है। रसल 2000 थोड़ा सुस्त था, बट इनकी वॉलेटिलिटी 15% गिरी है फ्राइडे के सेशन में भी। तो जो VIX एक बार के लिए पैंसठ तक बड़ा उछाल दिखा चुका था, अब वापस नॉर्मल लेवल्स पर आ चुका है। 10 साल की बॉन्ड यील्ड ये भी 4% तक उछल चुकी थी, वहां से गिरकर करीब 3.9% पर कायम है। और जो पिछले हफ्ते के भारी उतार चढ़ाव में अगर आपने देखा है तो एंड ऑफ वीक अगर आप वीकली मूव देखें तो उतनी बड़ी नहीं है। डाउ आपके लिए आधा परसेंट नीचे बंद हुआ है, S&P 500 आपका सपाट बंद हुआ है और नैस्डैक में आपने एकदम हल्की सी 0.2% की गिरावट आती हुई देखी है, तो कुछ ज़्यादा बड़ा एक्शन वहां पर नहीं हुआ है। कमोडिटीज़ की बात करें, सोने में सुस्त कारोबार आज है, बट वैसे तीन दिन से बढ़त का ट्रेंड इसने दिखाया है। कच्चा तेल पिछले हफ्ते चार परसेंट उछला है, करीब अस्सी डॉलर के आसपास सपाट कारोबार कर रहा है। 103 के पास डॉलर इंडेक्स भी स्थिर है, तो कुछ ज़्यादा संकेत वहां से नहीं है। बट हाँ, एक्शन पैक्ड हफ्ता एक बार फिर से ग्लोबल फैक्टर्स के लिहाज से रह सकता है, क्योंकि अमेरिका में महंगाई के आंकड़े आने वाले हैं। सीपीआई और पीपीआई दोनों आंकड़े आएंगे और सितंबर में जो लोग बड़े रेट कट का अनुमान लगा रहे हैं उससे पहले ये डेटा काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। हमारी भी महंगाई और आईपी के डेटा आने वाले हैं। यूएस में जुलाई रिटेल बिक्री के आंकड़े आएंगे, वॉलमार्ट और होम डेपो की अर्निंग्स आएंगी और यूके में भी इनकी महंगाई, जीडीपी और रिटेल बिक्री का आंकड़ा आएगा। तो बाजार स्पेशली यूएस डेटा पर रिएक्ट करते हुए दिख सकते हैं, बट नेट नेट देखेंगे तो पिछले हफ्ते की वॉलेटिलिटी कम हो गई है और इस हफ्ते के लिए भी संकेत शुरुआत के लिए अच्छे ही आ रहे हैं।
चलिए, तो शुरुआत करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय बाजारों से तो अच्छे संकेत निकल कर आ रहे हैं। धन्यवाद दीप पूरी डिटेल के लिए।